नमस्कार। आइए दे, देखते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित कुछ अन्य मूलभूत महत्वपूर्ण प्रश्न। तो इसमें अगला प्रश्न जो है जिसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं वो है कि मूल संरचनात्मक सुविधा, जिसको कहते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी, जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज होती हैं जो किसी इकोनॉमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। यानी ये जो आपके पास बेसिक्स इंफ्रास्ट्रक्चर्स होता है, इसके बिना इकोनॉमी को वास्तव में संचालित करना असंभव जैसा होता है। तो ये कौन-कौन सी होती हैं? तो करेक्ट है, जैसे किसी इकोनॉमी के लिए ऊर्जा मूल आपके पास आधारभूत संरचना है, परिवहन मूल आधारभूत संरचना है, संचार मूल आधारभूत संरचना है, बैंकिंग, वित्त एवं बीमा, विज्ञान एवं टेक्नोलॉजी एवं स्वास्थ्य और शिक्षा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, भारतीय नियोजन के चार दीर्घकालीन उद्देश्य निर्धारित किए जाए गए हैं। कौन-कौन से हैं? जो कोई भी प्लानिंग जब हम करते हैं, इकोनॉमिक प्लानिंग करते हैं, तो जो चार दीर्घकालीन उद्देश्य होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं? जैसे इकोनॉमिक ग्रोथ को मेंटेन रखना और अधिक रखना, फुल एम्प्लॉयमेंट बनाए रखना या फुल एम्प्लॉयमेंट की तरफ इकोनॉमी को ले जाना, आय और संपत्ति की असमानता की कमी तथा समाजवादी समाज की स्थापना। तो ये आपके चार दीर्घकालीन इंपॉर्टेंट जो आपके उद्देश्य हैं, वो जो कोई भी इकोनॉमिक प्लानिंग में एक्सेप्ट किए जाते हैं या इंक्लूड किए जाते हैं। अगला पॉइंट है, गरीबी हटाओ और न्याय के साथ समृद्धि के नारे कब दिए गए? तो गरीबी हटाओ प्लस न्याय के साथ समृद्धि का नारा 1970 के दशक के प्रारंभ में दिया गया था। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्रमशः आत्मनिर्भरता की प्राप्ति, ये उद्देश्य किस पंचवर्षीय योजना के मुख्य उद्देश्य में से था? तो क्रमशः आत्मनिर्भरता की प्राप्ति जो आपके पास था, देखो आत्मनिर्भरता की जब बात आती है तो ये चौथी पंचवर्षीय योजना की बात की जाती है इसमें। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया? तो जिसके अंतर्गत निर्धनों के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, जलपूर्ति, आवास आदि के न्यूनतम आवश्यक स्तर को उपलब्ध कराने का प्रयास किया गया। तो ये था न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम जिसके अंतर्गत शिक्षा, स्वास्थ्य, जलापूर्ति, आवास दी गई, वो था पांचवी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत इसे प्रोवाइड किया गया।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ हम लोग चलते हैं। भारत के किस बैंक ने सर्वप्रथम विभिन्न शहरों में स्थित अपने कार्यालयों कार्यालयों को उपग्रह नेटवर्क से जोड़ा? तो वास्तव में जो उपग्रह नेटवर्क से जोड़ने वाला जो आपका कार्यालय था तो वो था एसबीआई ने सबसे पहले क्या किया था? अपने विभिन्न शहरों में स्थित कार्यालयों को सैटेलाइट नेटवर्क से जोड़ा था। मदड़िया, ठीक है, ये शेयर मार्केट का शब्द है जिसे हम लोग बियर कहते हैं। स्टॉक एक्सचेंज में वो व्यक्ति जो स्टॉक या शेयरों की कीमतों की गिरने की आशा में वस्तु को भविष्य में देने का वादा करके बेचता है, उसे हम लोग बियरर कहते हैं। भारत में केंद्रीय बैंक के कार्य किसके द्वारा किए जाते हैं? जो हमारे सेंट्रल बैंक है वो आप जान ही रहे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा केंद्रीय बैंक के कार्य संपादित किए जाते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैंक रेट से क्या अभिप्राय है? तो देखो, जब reserve bank of India commercial बैंकों को, ठीक है, कमर्शियल बैंक जैसे एसबीआई आपका हो गया, पीएनबी हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा, जिस रेट पे उधार देता है दीर्घकालीन, ठीक है, लॉन्ग रन की बात करते हैं, अगर लॉन्ग रन जिस रेट पे उधार देता है उसे हम लोग बैंक रेट कहते हैं। और अगर शॉर्ट रन की बात करें, आरबीआई कमर्शियल बैंकों को अल्पकालीन ऋण दे तो उसे हम लोग रेपो रेट की संज्ञा देंगे। ये पॉइंट आप नोट रखिएगा। दीर्घकालीन अगर आरबीआई कोई पैसा, कुछ पैसा मनी कमर्शियल बैंकों को लोन देता है दीर्घकाल के लिए तो वो बैंक रेट में देगा, लेकिन अगर अल्पकालीन देता है तो किस पे देगा? वो रेपो रेट पे देगा। ये पॉइंट नोट रखिएगा। अगला पॉइंट है, संविधान के अंतर्गत सार्वजनिक कोष को उगाहने और व्यय करने का अधिकार किसको है? ठीक है, सार्वजनिक कोष का यानी जो पब्लिक फंड होता है, जो हम लोग टैक्स के माध्यम से कलेक्ट करते हैं, उसे उगाहने और उसे खर्च करने का अधिकार किसको होता है? तो इसको केंद्र और राज्य सरकारों को यह अधिकार होता है। अगला पॉइंट है, डायरेक्ट कर क्या होता? प्रत्यक्ष कर। ठीक है, प्रत्यक्ष कर वो होता है जिसमें कराघात, ठीक है, कराघात प्लस करापात दोनों एक व्यक्ति के ऊपर हो तो कराघात यानी जिस व्यक्ति पे हम कर के दायरे में जिस व्यक्ति को लाएँ वही व्यक्ति टैक्स दे, तो अगर दोनों एक ही व्यक्ति हैं तो हम कहेंगे वो प्रत्यक्ष करे। जैसे आयकर, आयकर क्या होता है? हमने इनकम टैक्स लगाया ए पर्सन पे, ए पर्सन ही टैक्स पेमेंट कर रहा है, तो ये आपका क्या हो जाएगा? ये आपका डायरेक्ट टैक्स की श्रेणी में आएगा। अगला पॉइंट है आपका, हिंदू विकास दर की अवधारणा किस प्रसिद्ध अर्थशास्त्री ने दी थी? तो हिंदू विकास दर की जो बात थी वो प्रोफेसर राज कृष्णा ने दी थी। इसको मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखना पसंद करूँगा। इफ्को क्या है? उत्तर, भारतीय कृषक उर्वरक सहकारी संस्था इफ्को है। स्वतंत्र भारत में मुद्रा का अवमूल्यन प्रथम बार किस साल किया गया? तो आपको पता है कि मुद्रा का अवमूल्यन अब तक चार बार हुआ, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ छाछठ, उन्नीस सौ इक्यानवे एक जुलाई और उन्नीस सौ इक्यानवे चार जुलाई। तो अब तक चार बार हुआ, लेकिन इन दोनों को एक ही बार मान लिया जाता है। राजा चेलैया समिति की सिफारिश किससे संबंधित है? तो राजा चेलैया की समिति की सिफारिश जो है वो प्रत्यक्ष तथा परोक्ष कर की संरचना से संबंधित है। अगला पॉइंट है, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष के प्रबंध व नियंत्रण के लिए बोर्ड ऑफ गवर्नेंस का गठन किया गया और इस बोर्ड में भारत का प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो इस जो बोर्ड है, इस बोर्ड में प्रतिनिधित्व जो भारत का करता है वो वित्त मंत्री द्वारा किया जाता है। किसी व्यक्ति के मृत्यु के उपरांत उसकी संपत्ति हस्तांतरण के समय लगाए जाने वाले कर को क्या कहते हैं? एसेट्स ड्यूटी। ठीक है, जैसे मान लीजिए ए व्यक्ति है, उस वो डेथ हो गई और उसकी संपत्ति अब बी व्यक्ति, उसका लड़का है, उसके नाम ट्रांसफर होगी, तो कौन सी ड्यूटी लगेगी? वो लगेगी एसेट्स ड्यूटी। ये पॉइंट आप नोट रखिएगा। अगला पॉइंट है, कम आय वाले उपभोक्ता अपनी आय का अधिकांश भाग भोजन आदि पर व्यय करते हैं। ठीक है, जैसे एक middle class lower class family होती है, तो ये लोअर क्लास फैमिली क्या करती है, आय जो इनके पास इनकम मान लीजिए सौ रुपए आय है, तो किस पे अधिक, पहले चीज तो भोजन पे खर्च करती है, लेकिन आय में जैसे जैसे वृद्धि होती है कुल आय का कम भाग अब भोजन पे व्यय होता। अब जैसे आय बढ़कर दो सौ हो जाएगी तो अभी तक जो सौ खा रहा था बहुत खींच के डेढ़ सौ खाएगा, दो सौ थोड़ा खा जाएगा। तो जैसे जैसे आय बढ़ती जाती है उपभोग वैसे वैसे नहीं बढ़ता। यह नियम कहलाता है एंजिल का नियम। ठीक है, जब आय बढ़ती है तो उपभोग उस अनुपात में नहीं बढ़ता, बल्कि उस अनुपात से कम अनुपात में बढ़ता है। जैसे आय डबल हो जाए तो उपभोग डबल नहीं होकर के डेढ़ ही गुना बढ़ता है। ठीक है, आपने देखा होगा। ऐसी मुद्रा जिसकी विनिमय दर लगातार भुगतान संतुलन के घाटे के कारण गिरती रहती है, इस प्रकार की मुद्रा को कोई भी देश अपने विनिमय कोष के भाग के रूप में अपने पास रखना नहीं चाहता। ये मुद्रा कैसी कहलाती है? तो ये आपकी जो होती है सॉफ्ट करेंसी, ठीक है, जिसकी विनिमय दर लगातार कम होती रहती है, एक्सचेंज रेट डिक्लाइन होती चलती रहती है। किसके कारण? भुगतान संतुलन के घाटे के कारण। तो कोई भी देश क्या करता, अपने पास इसे कोष के रूप में नहीं रखता क्योंकि उसे नुकसान हो जाएगा। तो ये सॉफ्ट करेंसी होती है।
अगला पॉइंट है, ऐसी मुद्रा जिसकी विनिमय दर गिरने की संभावना हो या गिर रही हो तथा जिससे कोई भी स्वीकार करने से कतराता हो, क्या कहलाती है? तो ये आपकी उष्ण मुद्रा या हॉट करेंसी होगी, यानी जिसकी विनिमय दर के गिरने की संभावना हो, मतलब गिरना रही हो, संभावना हो या गिर रही हो, जिसे कोई भी स्वीकार करने से कतराता हो, ठीक है, यानी कोई भी एक्सेप्ट ना कर रहा हो, ठीक है, तो ये मुद्रा आपकी गर्म मुद्रा या उष्ण मुद्रा या हॉट करेंसी के नाम से जानी जाती है। ऐसे ऋण को क्या कहते हैं जिसे कम ब्याज पर लंबी अवधि के लिए आसान शर्तों पर प्राप्त किया जाता है, तो इसे हम लोग सॉफ्ट लोन कहते हैं। देखो ब्याज की दर कम है और लंबे समय के लिए, मान लीजिए हमने कोई लोन 20 साल के लिए ले लिया, अब ब्याज की दर मात्र 4% है, हमने कहा वेरी गुड, 20 साल के लिए लोन है और 4% पे है, तो ये उदार ऋण है। लोग उदार ऋण बहुत पसंद करते हैं। किसी वस्तु पर लगाया गया कर जो उसकी मात्रा के आधार पर न लगाकर उसके मूल्य के आधार पर लगाया जाता है, ठीक है। जैसे क्या होता है, जैसे मैंने क्या बनाया, मेरे पास एक बॉल है, ठीक है, मेरे पास बॉल है, मेरे पास क्या होता है, बॉल 25 बॉल है, तो 25 बॉल है, मान लीजिए एक बॉल पे 10 रुपए का टैक्स लगता है, तो मान लीजिए 250 रुपए मुझे टैक्स दे, नहीं, इस बॉल के प्राइस का 10% लगेगा टैक्स, मान लीजिए, ठीक है। तो अब क्या होता है कि मान लीजिए एक बॉल मैं 50 रुपए का बेचता हूं, तो आप 50 का इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए और इस मूल्य पर जो टैक्स लगेगा उसे हम लोग एड वोलेरम टैक्स की संज्ञा दिया जाता है। तो जब किसी वस्तु की भौतिक मात्रा पर टैक्स न लगकर उसके मूल्य पर टैक्स लगाया जाता है तो एड वोलेरम टैक्स के नाम से ये जाना जाता है। अगला पॉइंट है, स्टॉक एक्सचेंज में जो व्यक्ति शेयरों की कीमत गिरने की आशा कर सौदे कर भविष्य में देने का वायदा करते हैं वो कहलाते हैं मंदड़िया, ठीक है, कि भविष्य में हम लोग ले लेंगे। स्टॉक एक्सचेंज में वे व्यक्ति जो शेयर, शेयरों की कीमत बढ़ाना चाहते हैं वो क्या कहलाते हैं, वो तेजड़िया कहलाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जिस मुद्रा की आपूर्ति मांग की अपेक्षा कम होती है, यानी उसकी सप्लाई ज्यादा, मुद्रा की आपूर्ति मांग की अपेक्षा कम होती है, यानी सप्लाई कम होती है, उसकी डिमांड ज्यादा होती है, यानी जो भी मुद्रा, तो वो कहलाती है हार्ड करेंसी। ये पॉइंट रखिए, जैसे डॉलर है और डॉलर के मान लीजिए हमारे इकोनॉमी में डिमांड ज्यादा हो जाए और सप्लाई कम हो जाए, तो इस कंडीशन में डॉलर आपकी क्या हो जाएगी, हार्ड करेंसी हो जाएगी। मेरीनो ऊन उत्पादन की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है, किस नस्ल की, ये किसकी नस्ल है? तो वास्तव में ये जो ऊन मेरीनो जो होती है ये भेड़ की नस्ल है।
सीडो, सीडो संबंधित है, किससे संबंधित है सीडो? ये लघु उद्योगों से संबंधित है। भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु उद्योग इकाइयाँ संबंधित है। भारत में जो हथकरघा उद्योग है उसमें सबसे ज्यादा लघु उद्योग हैं, मैं इसको इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखता हूं। बैंक रेट क्या है? मैंने बोला कि रिजर्व बैंक द्वारा जब लॉन्ग टर्म के लिए कमर्शियल बैंकों को लोन दिया जाता है तो वो रेट कहलाता है बैंक रेट, यानी जिस रेट पर reserve bank of India commercial बैंकों को लोन देता है। किसी राष्ट्र में विकास हो रहा है अथवा नहीं, इस तथ्य के अन्वेषण का पारंपरिक अर्थशास्त्र क्या है? तो सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर। अगर किसी देश की जीडीपी लगातार बढ़ती चली जा रही है तो हम क्या कहेंगे कि इकोनॉमी में विकास हो रहा है, और अगर जीडीपी घट रही है तो, लेकिन वास्तव में रियल बात है पर कैपिटा इनकम वास्तव में रियल मेजरमेंट होता है, जीडीपी तो नहीं, पर कैपिटा इनकम को विकास का मेजरमेंट वास्तविक माना जाता है। अगला पॉइंट है, मानव विकास सूचकांक प्रतिवर्ष किसके द्वारा तैयार किया जाता है? इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखा जाएगा, ठीक है। यूएनडीपी द्वारा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, जिसे महबूब उल हक ने 1990 में तैयार किया था, इसको, इसके अंतर्गत तीन इंडिकेटर्स रखे गए। तो ये एचडीआई जो होता वो यूएनडीपी द्वारा हर साल क्या किया जाता है, तैयार किया जाता है। स्वतंत्रता के पश्चात पहले 30 वर्षों में राष्ट्रीय आय की समृद्धि की चक्रवृद्धि दर 3.4 प्रतिवर्ष रही। प्रसिद्ध अर्थशास्त्री राजकृष्णा ने इसे क्या नाम दिया? तो इसी को जो आपके पास 30 वर्षों में राष्ट्रीय आय की वृद्धि दर 3.4 प्रतिवर्ष मात्र रही, इसी को उन्होंने नाम दिया था हिंदू वृद्धि दर। अगला पॉइंट है, भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था नामक पुस्तक किसने लिखी? तो ये इसको भी मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखूंगा। सर एम विश्वेश्वरैया द्वारा भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया नाम से पुस्तक लिखी गई थी। अगला पॉइंट है, भारत सरकार के बाजार से ऋण प्राप्त करने की क्षमता रिजर्व बैंक द्वारा निर्धारित किस अनुपात पर निर्भर करती है? तो वास्तव में भारत सरकार जो बाजार से ऋण प्राप्त करने की क्षमता जो रिजर्व बैंक द्वारा निर्धारित होती है वो एस एल आर पर निर्भर करती है। अगला पॉइंट है आपका, सभी व्यक्तियों को समय पर उनके लिए आवश्यक मूलभूत भोजन उपलब्ध होना खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करता है। खाद्य सुरक्षा को परिभाषित करते हुए परिभाषा किसने दी थी? ताकि मूलभूत आवश्यकता भोजन होती है और भोजन को यदि उपलब्ध कराने का हम टारगेट बना लेते हैं सभी व्यक्तियों को समय पर, ठीक है, जितने जरूरत होती है, तो ये वास्तव में खाद्य सुरक्षा कहलाती है और इसे फाओ ने दिया था, खाद्य एवं कृषि संगठन ने।
अगला पॉइंट है, किस औद्योगिक नीति प्रस्ताव को भारत का आर्थिक संविधान कहा जाता है? ठीक है, तो औद्योगिक नीति 1956 को भारत का आर्थिक संविधान कहा जाता है, इकोनॉमिक कॉन्स्टिट्यूशंस। इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रख लेना, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन सा औद्योगिक नीति प्रस्ताव है जो आर्थिक संविधान के नाम से जाना जाता है, तो औद्योगिक नीति 1956 है। किस देश का जीवन स्तर प्रमुखता जाना जाता है? वहां की पर कैपिटा इनकम से, प्रति व्यक्ति राष्ट्रीय आय से उस देश के जीवन स्तर को प्रमुखता जाना जाता है। क्रिसिल किसका संक्षिप्त रूप है? Credit rating information services of India. ये आपका जो आपका क्रिसिल जो है, ये क्रिसिल जाना जाता है। ठीक है, रेटिंग क्रेडिट रेटिंग एजेंसी एक प्रकार से। मॉडर्न फूड्स नाम के नामक के केंद्रीय सरकार के उपक्रम को किसने खरीदा है? तो हिंदुस्तान लीवर्स ने खरीदा है। उस स्थिति को क्या कहते हैं जब ऋण पर ब्याज भुगतान के लिए ऋण लेने की स्थिति आ जाए, ठीक, मतलब आपके पास इतना कम पैसा हो जाए कि आप ब्याज भुगतान के लिए भी आपको लोन लेना पड़े, तो स्थिति क्या कहलाएगी? वही आपका ऋण जाल कहलाता है। क्या कहते हैं? डेप्ट ट्रैप के नाम से ये जाना जाता है। मतलब आप ऋण के जाल में फंस चुके हो, आपके पास इतना पैसा नहीं कि आप ब्याज का भी भुगतान कर पाओ। मूलधन तो छोड़ दो, ऋण तो छोड़ ही दो आप। अगला पॉइंट है, भारत में केंद्र सरकार की आय के स्रोत को संविधान की किस अनुसूची में रखा गया? तो वास्तव में सातवीं अनुसूची में रखा गया केंद्र सरकार की आय के स्रोतों को। अगला पॉइंट है, भारत के संचित निधि से होने वाले व्यय और भारित व्ययों के लिए संसदीय मजदूरी किस विधेयक के माध्यम से मिलती है? तो यह विनियोग विधेयक के माध्यम से संचित निधि से व्यय होने वाली भारित व्ययों को संसद से मजबूर मंजूरी मिलती है। 1955 में इंपीरियल बैंक का राष्ट्रीयकरण करके किस बैंक की स्थापना की गई? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई। यानी इंपीरियल बैंक को 1955 में चेंज करके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बनाया गया। विनिर्मित वस्तु में सर्वाधिक आय किससे प्राप्त होती है? मैन्युफैक्चर्ड कमोडिटी में तो रत्न एवं आभूषण से सबसे ज्यादा आय प्राप्त होती है। इसे मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखना चाहूंगा। अगला पॉइंट है, यदि कोई राष्ट्र मशीनरी संयंत्र, विनिर्मित वस्तुओं, प्रौद्योगिकियों का निर्यात कर रहा है तो वो किस श्रेणी के राष्ट्रों के अंतर्गत आता है? यानी जो कोई राष्ट्र जो मशीनों को एक्सपोर्ट कर रहा हो, विनिर्मित वस्तुओं को, पंखा, कूलर, इनको एक्सपोर्ट कर रहा हो, प्रौद्योगिकी को निर्यात कर रहा है, तो वो विकसित राष्ट्र की श्रेणी में रखा जाएगा कि आपके पास बहुत अच्छी आपके पास है कि आप इन सब चीजों को एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
उत्पादक व उपभोक्ता के हितों की सुरक्षा के लिए भारत सरकार ने किस प्रणाली को आरंभ किया है? तो उपभोक्ता तथा उत्पादक दोनों के हितों को बताने के लिए पीडीएस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम सार्वजनिक वितरण प्रणाली को चालू किया गया है। ये भारत की सबसे, विश्व की सबसे बड़ी प्रणाली है जो खाद्य सुरक्षा और वास्तव में उत्पादक तथा उपभोक्ताओं के हितों की भी ये रक्षा करता है। अंतरराष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक को किस अन्य नाम से जाना जाता है? इसको कहते हैं International Reconstruction and Development Bank IRDB को किस अन्य बैंक से नाम जाना जाता है? तो इसे अन्य नाम है विश्व बैंक आईआरडीबी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये थे आज के हमारे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो उम्मीद है कि ये आप कुछ प्रश्न आपको काफ़ी अधिक समझ में आए होंगे और ये आपके प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है। इन पर अपना ध्यान अवश्य केंद्रित करिए, करिएगा और रिवीजन अपना करते रहिएगा। So much thank you.